तो दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। तो शांति पुरस्कार 2021 मिला है दो मित्रे मुरातोव और मारिया रेसा को। तो दो मित्र, दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। तो दो मित्रों बोले तो दमित्रे मुरातोव और मारिया को रस्सी से यानी मारिया रेसा 2021 शांति पुरस्कार मिला है मारिया रेसा और दोमित्रे मुरातोव को शांति के क्षेत्र में। तो इस तरह आप इसको याद रखिएगा, बड़ी आसान ट्रिक है, ठीक है। चलिए स्वागत करता हूं आप सबका हमारे YouTube channel cracknow पर। This is me Kumar Pankaj. और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आज हम देखने वाले हैं नोबेल पुरस्कार 2021, यूपीपीसीएस या किसी अन्य एग्जाम की या बीपीएससी या किसी अन्य एग्जाम की बिहार की आप तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत महत्वपूर्ण रहेगा ये वीडियो। ट्रिक के साथ बताऊंगा पूरी चीज़ें। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले देखते हैं नोबेल शांति पुरस्कार 2021। तो नोबेल शांति पुरस्कार 2021 मिला मारिया रेसा और दिमित्री मुराटोव को। इसको हम कैसे याद रखेंगे ट्रिक के साथ? तो दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। तो ये हो जाएगा दो मित्रों बोले तो दमित्रे मुरातोव, मारिया को रस्सी से बांधा तो मारिया रेसा और उसकी शांति भंग कर दी। ये चीज जरूर याद रखनी है, नहीं तो कई बार क्या होता है ट्रिक याद रह जाती है लेकिन ट्रिक संबंधित किससे थी ये हम भूल जाते हैं। तो आपको पूरी ट्रिक ऐसे ही याद रखनी है जैसे मैं बता रहा हूं। दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। तो 2021 का शांति पुरस्कार मिला है मारिया रेसा और दमित्रे मुरातोव को। और इनको शांति पुरस्कार क्यों मिला है ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लेता है स्टेट पीसीएस और यूपीएससी में, तो आपको याद रखना है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के उनके प्रयासों के लिए दिया गया है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। मारिया रेसा ने क्या किया है, इन्होंने अपने देश फिलीपींस में सत्ता के दुरुपयोग, हिंसा के उपयोग और बढ़ते अधिनायकवाद को उजागर करना जारी रखा है लगातार। ये 2019 से लगातार लिख रही हैं प्रेस के माध्यम से। दूसरी ओर अगर दिमित्री मुरातोव की बात करें तो आंद्रियेविच मुरातोव ने चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों के बीच अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का बचाव किया है और ये लगातार लिखते गए हैं, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए ये काम कर रहे हैं। तो नोबेल शांति पुरस्कार को आप कैसे याद रखेंगे? दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। ठीक है, ये ट्रिक को आप दो बार याद रख लीजिए, वीडियो को एक बार और देख लेना अगर आपको मन करे, काम हो जाएगा, वैसे देखने की भी जरूरत है नहीं। ठीक है, तो दो मित्रों ने मारिया को रस्सी से बांधा और उसकी शांति भंग कर दी। शांति पुरस्कार 2021 मिला है मारिया रेसा और दमित्रे मुरातोव को। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं साहित्य का नोबेल पुरस्कार। तो आपने एक पंजाबी में एक शब्द है जिसका नाम जो अक्सर आपने सुना होगा, रज।
ठीक है, रज मतलब होता है डूब के, ठीक है। तो अब्दुल रजाक गुरनाह को साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला है। अब इसको आप कैसे याद रखेंगे, रज माने होता है डूबना, ठीक है, डूब के कोई काम करना। तो अब्दुल क्या कहें, वो रज के साहित्य लिखते हैं। अब्दुल क्या है, रज रज के साहित्य लिखते हैं, डूब डूब कर साहित्य लिखते हैं। तो अब्दुल ने रज रज के साहित्य लिखा। क्या लिखा? अब्दुल ने रज रज के साहित्य लिखा। अब्दुल ने रज रज के साहित्य मिला और इसलिए उनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिल गया 2021 का। देखिए कितना आसान है, अब्दुल ने रज रज के साहित्य लिखा। ये बात मेरे साथ आप बोलिए, आप शर्माइए मत, जहां भी हैं, लाइब्रेरी में अगर बैठे हैं तो हेडफोन मन में दोहराइए, अगर आप रूम में हैं तो तेज तेज गाइए कि अब्दुल ने रज रज के साहित्य लिखा और उसको साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिल गया। ऐसे करके अगर आप याद रखेंगे तो एग्जाम हॉल में भी आपको ऐसे ही याद आएगा कि अब्दुल ने रज रज के साहित्य लिखा और उसको साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिल गया। तो अब इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, स्टेट पीसीएस में पूछ लेता है। तो देखिए इन्होंने क्या किया है कि शरणार्थियों के बारे में अपनी कहानियों और उपन्यास के माध्यम से छोटी-छोटी कहानियों को उनका आधार बनाया है और शरणार्थियों के विघटन के इर्द गिर्द आधारित इन्होंने रचनाएं लिखी हैं और इसी के कारण इनको दिया गया है साहित्य का नोबेल पुरस्कार। और अब्दुल ने क्या किया, रज रज के साहित्य लिखा, इसलिए इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 दे दिया गया। ठीक है, याद रखना है आपको। तो ये है अब्दुल रज्जाक, अब्दुल रज्जाक गुरनाह, इन्होंने क्या किया है, रज रज के साहित्य लिखा, इसलिए इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 मिल गया। ठीक है, याद रहेगा। अगला है भौतिकी में नोबेल पुरस्कार यानी नोबेल प्राइज इन फिजिक्स। तो इसको कैसे याद रखेंगे, तीन चीजें इसमें याद रखनी है। आ, जैसे आप देखते हो ना, इंग्लिश में होता है, इंग्लिश में होता है मैन माने क्या होता है, इंग्लिश में मैन माने क्या होता है, इंग्लिश में मैन माने होता है आदमी। ठीक है, इंग्लिश में होता है ये तो मैन माने आदमी। हम यहाँ भौतिकी में कुछ देखेंगे तो भौतिकी में थोड़ा सा इसको बदल देंगे। भौतिकी में क्या होगा, भौतिकी में मैन माने होगा जियो जियो। ठीक है, भौतिकी में मैन माने क्या होगा, जियो जियो होगा। भौतिकी में मैन माने जियो जियो। ठीक है, तो भौतिकी, भौतिकी पहले याद रखना है। भौतिकी में क्या होता है, मैन माने होता है जियो जियो। ठीक है, भौतिकी में मैन माने क्या होता है, जियो जियो होता है। जैसे इंग्लिश में मैन माने आदमी होता है, भौतिकी में मैन माने होता है, मैन माने होता है जियो जियो। भौतिकी में मैन माने क्या होता है, जियो जियो। बोलो मेरे साथ तेज तेज, भौतिकी में मैन माने जियो जियो। भौतिकी में क्या है, मैन माने जियो जियो है। तो आराम से देख लो, क्लॉस हेसलमैन, इसमें मैन आ गया। भौतिकी में मैन माने क्या है, जियो जियो। तो क्लॉस हेसलमैन, सिक्योरो मानेबे और जियोर्जियो पेरिसिक, इनको मिला है भौतिकी में नोबेल पुरस्कार। तो इनको देख लो।
इनको ये देख लेते हैं, ये रहे। भौतिकी में क्या है, फिजिक्स में क्या है, मैन माने क्या है, मैन माने है जियो जियो, मैन माने क्या है, जियो जियो। तो भौतिकी में मैन माने क्या है, जियो जियो। ये है क्लॉस हेसलमैन, ये है सुकोरो मानहेबे और ये है जियोर्जियो पारिसी, ठीक है। तो बड़ा आसान है भाई, बड़ा आसान है। भौतिकी में क्या है, मैन माने जियो जियो है। इनको किस लिए दिया गया है, तो जटिल प्रणालियों की समझ में अभूतपूर्व योगदान के लिए दिया गया है। विकिरण संतुलन और वायु द्रव्यमान के ऊर्ध्वाधर परिवहन के बीच आ, कैसे व्यक्ति बातचीत कर सकते हैं उसका पता लगाया है। जलवायु मॉडल बनाने का सिद्धांत दिया है, मौसम के पैटर्न का पता लगाया है। और क्लॉस हेसलमैन ने ग्लोबल वार्मिंग में कार्बन डाइऑक्साइड के मानव उत्सर्जन का परिणाम है ऐसा इन्होंने बोला है कि जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है लगातार, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो मानव उत्सर्जित है उसका परिणाम है। वहीं जो जियोर्जियो पैरिसी हैं, इन्होंने कहा है कि जो स्पष्ट रूप से पूरी तरह यादृच्छिक घटनाएं होती हैं उनको समझने का इन्होंने एक सिद्धांत दिया है। और इनकी जो खोज है जियोर्जियो पैरिसी की, वो केवल भौतिकी तक ही नहीं है, गणित, जीव विज्ञान, तंत्रिका विज्ञान और मशीन सीखने तक इनकी इस चीज़ को फैला हुआ विस्तृत रूप है। बस थोड़ा सा आइडिया रखो, बहुत कम चांसेस होते हैं कि इतना डीप जाए। सीधा सीधा पूछता है कि भौतिकी का पुरस्कार किसको मिला है, तो अब आपको पता है भौतिकी में मैन माने होता है जियो जियो, बस तो मौज हो गई, मैन माने जियो जियो, ठीक है। तो मैन माने क्लॉस हेसलमैन, सुकोरो मानेबे, जियोर्जियो पैरिसी, तो मैन माने जियो जियो भौतिकी में होता है, ठीक है। रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार देख लेते हैं 2021 का, केमिस्ट्री में तो बड़ा आसान है भाई, बड़ा आसान है। रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2021, तो डेविड ने क्या किया, डेविड ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी। क्या किया, डेविड ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी भाई। क्या किया, डेविड ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी, ठीक है। डेविड ने या डेविड मैकमिलन ने, पूरा याद रखो इसको, डेविड मैकमिलन ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी। क्या किया, डेविड मैकमिलन ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी, ठीक है। बोलो मेरे साथ, डेविड मैकमिलन ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी। किसने फाड़ दी, डेविड मैकमिलन ने। क्या, केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी, बस हो गया। 2021 का केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार एसिमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस के विकास के लिए इनको मिला है। जो कोई अभिक्रिया होती है, रासायनिक अभिक्रिया, उसमें अगर कोई उत्प्रेरक ऐसा डाल दिया जाए जो उसको बढ़ा दे, उस अभिक्रिया को बढ़ा दे, तो वो वो कहलाता है उत्प्रेरक, कैटालिस्ट, ठीक है। तो उसी एसिमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस के विकास के लिए या असिमेट्रिक अणुओं के उत्पादन के लिए उत्प्रेरण में मदद करने के लिए इन्होंने एसिमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस का विकास किया है और आणविक निर्माण को आसान बना दिया है, इसीलिए इनको मिला है रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को। तो डेविड मैकमिलन ने क्या किया, केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी, बस, ठीक है। बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन, इनको मिला है रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार। एक बार इनकी फोटो देख लो। तो डेविड मैकमिलन ने क्या किया, केमिस्ट्री की, डेविड मैकमिलन ने केमिस्ट्री की लिस्ट फाड़ दी, तो डेविड मैकमिलन और बेंजामिन लिस्ट।
ऐसे ट्रिक को एक दो बार दोहरा लो, कहाँ आपको दोबारा पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। फिर है फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार, बड़ा आसान है, मेरे साथ एक बात गाओ, जूलियस को पटाओ केमिस्ट्री में लाओ, माफ कीजिएगा, जूलियस को पटाओ और मेडिसिन में लाओ। क्या बोलना है आपको? जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ। अगर हिंदी में देखना है, इंग्लिश में देखना है तो जूलियस को पटाओ मेडिसिन में लाओ, क्योंकि जो चिकित्सा और मेडिसिन इंग्लिश में नाम उधर चेंज होंगे बस। ये तो अगर नाम किसी व्यक्ति विशेष का है तो उसे इंग्लिश में भी बोलो या हिंदी में भी बोलो वो सेम रहता है। तो डेविड जूलियस तो इंग्लिश में भी डेविड जूलियस ही रहेगा और हिंदी में भी डेविड जूलियस रहेगा। तो आपको क्या बोलना है, आपको बोलना है जूलियस को पटाओ, ये जूलियस को पटाओ, पटाओ बोले तो पटापाउटियन, तो जूलियस को पटाओ और केमिस्ट मेडिसिन में लाओ, ठीक है। क्या है? जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ, बोलो मेरे साथ, जूलियस को पटाओ, जूलियस को पटाओ मेडिसिन में लाओ, जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ, जो बोलना है बोलो, जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ, जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ, ताकि चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार ले सकें हम, ठीक है। जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ, आसान है, बोलो मेरे साथ, जूलियस को पटाओ चिकित्सा में लाओ, और क्या मिलेगा? मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार मिल जाएगा इनको 2021 का। किस लिए मिला है? तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की उनकी खोजों के लिए पुरस्कार दिया गया है कि जो टेम्परेचर और टच जो होता है उसके लिए कौन से रिसेप्टर्स काम करते हैं। हमारे बॉडी में रिसेप्टर्स होते हैं जो पर्टिकुलर चीज़ के लिए वो इंडिविजुअली कार्य करते हैं। हर चीज़ के अलग रिसेप्टर्स होते हैं, टच का अलग होता है, स्मेल का कुछ और चीज़ होती है, घाव लगता है, मेडिसिन खाते हैं हम, हर चीज़ के लिए अलग रिसेप्टर्स होते हैं बॉडी में। तो तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की उनकी खोज के लिए पुरस्कार दिया गया है। तो क्या करना है आपको? जूलियस को पटाना है और मेडिसिन में लाना है। बोलो, जूलियस को पटाना है, मेडिसिन में लाना है, बड़ा आसान है, ठीक है। अब जूलियस को देख लो, ये लड़की नहीं है, मेल है, डेविड जूलियस और अडाडेम पटापोटियम, ठीक है। तो आर्डेम पटापोटियम और डेविड जूलियस, तो जूलियस को पटाना है और चिकित्सा में लाना है, ठीक है। जूलियस को पटाना है और चिकित्सा में लाना है, बड़ा आसान है, देखो हो गया। चलो अगला देखते हैं अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार, लास्ट बट नॉट लीस्ट, बड़ा आसान है इसको भी, ठीक है। तो भैया इसको कैसे याद रखेंगे अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार? एक है इसमें बंदा एंग्री है, बड़ा गुस्सेबाज है, ये जोश में आ जाता है, जोश में आ जाता है, एंग्री रहता है। तो इसने क्या किया, नो अर्थशास्त्र का जो है इसको इम्बैलेंस कर दिया। तो कौन रहता है? डेविड है, ठीक है। डेविड पीछे भी आया था लेकिन वो डेविड मैकमिलन था, ये याद रखना, ये डेविड कार्ड है, ठीक है। तो डेविड कार्ड ने क्या किया, डेविड कार्ड एंग्री हुआ और इसने अर्थशास्त्र को इम्बैलेंस कर दिया। क्या कर दिया? डेविड, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बैलेंस कर दिया। क्या कर दिया? एंग्री डेविड ने, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। इम्बेलेंस बोले असंतुलित कर दिया। किसने? एंग्री डेविड ने। या तो जोश, जोशीला डेविड बोल लो या एंग्री डेविड बोल लो, मेरे हिसाब से तो एंग्री ठीक बनेगा। एंग्री डेविड ने क्या किया? अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। एंग्री डेविड ने, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। भैया क्या कर दिया? एंग्री डेविड ने, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। ऐसे करके याद रखिए, ठीक है। मेरे पास क्या है, सुविधाओं की कमी है, इस वजह से मैं आपको ये लिख के नहीं दे पाता हूँ। मेरी भी कुछ मर्यादाएं हैं, सीमाएं हैं, उस वजह से दिक्कतें होती हैं। लेकिन आप थोड़ा सा सपोर्ट करिए, चीज़ें बेहतर हो जाएंगी आपकी। मैं आपके लेवल पे जाके ही पढ़ाता हूँ कि बच्चों को किस तरह याद रहेगा। मैं भी एक स्टूडेंट ही हूँ, तो इसलिए आप थोड़ा सा सपोर्ट करा करिए। चलिए देखिए क्या है, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। तो अब कैसे याद रखेंगे? डेविड कार्ड, और एंग्री बोले तो जोशुआ डी एंग्रेस्ट, और इम्बेलेंस बोले तो गुइडो डब्ल्यू इम्बेंस, ठीक है। इतने में याद हो जाएगा, इम्बेलेंस इम्बेंस, जरा सा पकड़ में आना चाहिए, काम हो जाता है। तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार क्या है? एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। भाई क्या कर दिया? एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को, कोई गुस्सा होगा तो तभी कुछ काम गड़बड़ करता है ना, तो एंग्री डेविड है और उसने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया और इसीलिए उसको अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिल गया। गलती से उसने सही काम कर दिया और उसको नोबेल पुरस्कार मिल गया। तो एंग्री बोले तो Joshua D Angrist, David Card, Guido W Imbens, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार। ये कैसे देखेंगे? तो अर्थशास्त्रियों को अनपेक्षित प्रयोगों या तथाकथित प्राकृतिक प्रयोगों से निष्कर्ष निकालने पर काम करने के लिए इसका आधा हिस्सा जो है वो डेविड कार्ड को मिलेगा, इनको 50% मिलेगा, बा, बाकी 50 में से 25 25 जोशुआ डी एंग्रेस्ट और गुइडो डब्ल्यू इम्बेंस को मिलेगा। ऐसा कहीं पूछेगा नहीं, बस याद रखो इनको 50 मिला है और इनको 50 दोनों को मिला के मिला है। तो एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया, तो ये ऐसे करके आपको याद रखना है, ठीक है। और ये बात सही भी हो गई, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कैसे कर दिया, इनको 50 मिला है, इनको दोनों को मिला के 50 मिला है। तो देखिए क्या बढ़िया ट्रिक बन गई। तो एंग्री डेविड ने क्या किया है, एंग्री एंग्री बोले तो एंग्रिस्ट, डेविड बोले तो डेविड कार्ड, एंग्री डेविड ने अर्थशास्त्र को इम्बेलेंस कर दिया। तो डेविड कार्ड, जोसुआ डी एंग्रिस्ट और गुइडो डब्ल्यू इम्बेंस, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। ये था आज का हमारा वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। सब्सक्राइब करिए चैनल को, दोस्तों के साथ शेयर करिए वीडियो अगर पसंद आया तो, और लाइक करना मत भूलिएगा वीडियो को, कमेंट करके हमको बताइए कैसा लगा वीडियो। और अब हम लगातार कंटिन्यू आपसे जुड़े रहेंगे। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, मैं अभी शेयर कर दूंगा इसका पीडीएफ। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वीडियो के नीचे। सब्सक्राइब करिए, देखते रहिए। All the best for your exam. Thank you so much, have a good day.